Hello everyone, I am M K and आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे realme के किसी भी डिवाइस के अंदर से सारे एड्स एंड Bloatware को परमानेंट रिमूव कर सकते हो और एक क्लीन यूआई का एक्सपीरियंस ले सकते हो। क्योंकि realme 4.0 के अंदर इतने ज़्यादा एड्स को भर दिया है ना कि भाई सम टाइम किसी दोस्तों के सामने या बाहर पब्लिक में फ़ोन को निकालने में भी डर लगता है कि भाई ऐसे कहीं एड्स ना आ जाए बेकार से कि किसी के सामने भाई बेइज्जती जैसी फीलिंग आ जाए, क्योंकि यहाँ पे एड्स की कोई लिमिट नहीं है, अजीबो गरीब एड्स आ जाते हैं जिसे थोड़ा तो लिमिट किया गया है, बट फिर भी बहुत ज़्यादा यहाँ पे चीज़ें आपको देखने को मिलती है जो कि गलत है। और आज के इस वीडियो में इन सभी को भाई बिल्कुल ही हटाना, रिमूव करने के बारे में मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि आज के टाइम में ऑक्सीजन ओएस, कलर ओएस और realme ओएस एक हो चुका है, लेकिन बस आप यहाँ से एड्स को रिमूव कर देते हो ना तो ऑक्सीजन ओएस वाले फीलिंग यहाँ पे आप ले पाओगे अपने realme के किसी भी डिवाइस के ऊपर। मैं ये जो प्रोसेस है किसी एक realme के सिंगल डिवाइस पे बताऊंगा, बट ये सारे डिवाइसेज पे काम करने वाला है। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं प्रोसेस और करते हैं क्लीन हमारे फ़ोन को। आप यहाँ पे देख सकते हो कुछ दिन पहले मैंने realme का फ़ोन लिया था जिसमें आपको कई सारे Bloatware देखने को मिल रहे हैं, जो कि नॉर्मली ये आप सिंपली जो Uninstall कर सकते हो ऐप्स को, जो कि मैंने एक फोल्डर के अंदर डाल रखा है। देख रहे हो इतने सारे ऐप्स आपको देखने को मिल रहे हैं। तो ये तो कॉमन चीज़ है जिन पे आप इस तरीके से टैप कर करके जो रिमूव कर सकते हो, आपको इसमें दिक्कत नहीं आएगी, ये हर कोई कर सकता है। तो जितने भी फालतू के एप्लीकेशन आपको दिखाई देते हैं जो आप यूज नहीं करते, उन्हें आप वन बाई वन करके रिमूव कर देना। लेकिन उसके बाद कुछ ऐसे एप्लीकेशन होते हैं जो कि आपके यहाँ पे रिमूव के ऑप्शन देते हैं लेकिन Uninstall का नहीं देते, तो उन्हें आप है जो सेटिंग में जाके इस तरीके से डिसेबल कर सकते हो, जो कि Uninstall नहीं होता। और डिसेबल के टाइम पे लॉक स्क्रीन का पासवर्ड इन करना होगा, तो वो आप इन कर लेना, ठीक है। अब ये हमारा डिसेबल हो गया। सेम यहाँ पे realme स्टोर है जहाँ पे आप देखो रिमूव का ऑप्शन आ रहा है बट Uninstall नहीं। तो ऐप इन्फो पे जाएंगे और यहाँ पे हमें Uninstall का ऑप्शन मिल गया। तो कुछ चीज़ें आपकी बाहर नहीं अंदर की ओर होती है, तो वहाँ से आप ऐसे करके वन बाय वन करके सभी ऐप्स को Uninstall कर देना जो कि नॉर्मली Uninstall हो सकते हैं, बट जो Uninstall नहीं हो सकते वो भी मैं आपको बताऊंगा कैसे Uninstall करना है। बस वीडियो को आप पूरा लास्ट तक वॉच करते रहो। तो यहाँ पे जितने भी फालतू के एप्लीकेशन है इसे फिलहाल मैं वन बाय वन करके रिमूव कर लेता हूँ। यहाँ पे दो ऐप्स और रह गए हैं जो कि हॉट फ्री गेम और हॉट ऐप्स वगैरह है। तो यहाँ पे आप देखो इस पर डिलीट का ऑप्शन आ रहा है और Uninstall का, ये Uninstall हो गया। बट एक जो हमारा एप्लीकेशन है ये आपका जो यहाँ से रिमूव नहीं होता है। अगर हम इसके आई बटन पर जाते हैं तो सिंपल डिसेबल करने का ऑप्शन मिलता है, जो कि हमारा इंटरनेट ब्राउजर है। तो इंटरनेट ब्राउजर हर कोई क्रोम यूज करता है, ये फालतू का है जहाँ पे बहुत सारे एड्स आते हैं, तो इसे आप सिंपली डिसेबल कर लेना। तो यहाँ पे काफ़ी हद तक जितने भी फालतू के एप्लीकेशन थे जो नॉर्मली जा सकते थे उसे मैंने है जो कर दिया है रिमूव। अब हल्का फुल्का क्लीन हुआ है, लेकिन आप यहाँ पे देखो कि जब भी मैं ऐप ड्रॉअर ओपन करता हूँ बार बार यहाँ पे कीबोर्ड ओपन हो जाता है, जो कि बार बार इरिटेट करता है, ऐप्स को फाइंड करने में दिक्कत करता है। तो इसे अगर आपको क्लोज करना है तो सिंपल आपको अपने फ़ोन के सेटिंग्स पे आ जाना है।
उसके बाद आना है यहाँ पे home screen and lock screen and यहाँ पे आपको दिखाई देगा होम स्क्रीन मोड। इस पे आने के बाद यहाँ पे आपको दिखाई देगा display keyboard when enter app drawer, इसे आप ऑफ कर दो और इन यूज में डाल दो। अब आप देखो कि यहाँ पे जितने बार भी आप ऐप ड्रॉअर को ओपन करोगे कोई भी आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा कीबोर्ड का पॉपअप, जो कि ये ठीक हो गया, अब इरिटेट नहीं हो गए। दूसरा, सम टाइम आप जब भी प्ले स्टोर से कोई भी चीज़ डाउनलोड करते हो तो वहाँ पे ऐड शो कर देता है, या फिर आप प्ले स्टोर के अलावा कोई एपीके डालोगे अपने फ़ोन के अंदर तो वहाँ पे भी जो ऐड है जो शो कर देता है, जो कि काफ़ी इरिटेट करता है। तो उसे अगर बंद करना है तो सिंपल आओ सेटिंग के अंदर, यहाँ पे आपको एडिशनल सेटिंग दिखाई देगा। इसके बाद नीचे आपको दिखाई देगा गेट रिकमेंडेशन, इसे ओपन करो और इसे डायरेक्ट टर्न ऑफ कर दो। अब जहाँ पे भी रिकमेंडेड ऐप दिखाई देते हैं ना, चाहे ऐप्स इंस्टॉल में या फिर आपका म्यूजिक प्लेयर में या फाइल मैनेजर वगैरह में, वो सारे एड्स आपके जो बंद हो जाएंगे और आपको ये चीज़ें देखने को नहीं मिलेगी। लेकिन अभी भी स्टिल अगर आप अपने लॉक स्क्रीन पे आते हो और इस तरीके से स्लाइड करोगे ना, तो इधर आपका है जो ग्लांस आ जाता है, चाहे आप इसे कितना भी डिसेबल क्यों ना कर दो, ये बार बार ओपन हो ही जाता है। तो इसे रिमूव करने के लिए आपको एक दो और चीज़ करनी है, जिसके लिए फिर से आपको वापस सेटिंग्स पे आना है, उसके बाद ऐप्स पे जाना है, मैनेज ऐप पे जाना है, ट्रिपल डॉट पे क्लिक करके शो ऑल ऐप कर देना है। अब यहाँ पे आपको सर्च करना है ग्लांस, ठीक है, यहाँ पे आ गया ग्लांस फॉर realme, यहाँ पे आ जाओ और इसे कर दो आप डिसेबल, ठीक है। फिर से लॉक स्क्रीन पासवर्ड डाल दिया मैंने, जो भी आपका पासवर्ड है वो डाल देना। एक और आपको मिलेगा एनालाइज, ठीक है, ये है हमारा सिक्योरिटी एनालाइज, इस पे आप है जो क्लिक कर दो और फिर से इसे आप है जो डिसेबल कर दो, तो ये बंद हो गया। अब रिकमेंडेशन जो आती थी वो आपका काफ़ी हद तक क्लीन हो जाएगा और आपको काफ़ी सिंपल देखने को मिलेगा। लेकिन अभी भी कुछ चीज़ें हैं जो करनी है जो कि आपका नॉर्मली डिसेबल नहीं होता। और आप देखो यहाँ पे ग्लांस का जो ऑप्शन था वो भी अब यहाँ पे रिमूव हो चुका है। अब मैं आपको एक ऐप डाउनलोड करके दिखाता हूँ कि डाउनलोड करने के बाद क्या हमें ऐड शो होता है या नहीं, जो रिकमेंडेड वाला है। तो, तो यहाँ पे सिंपल से कोई भी एक रैंडम एप्लीकेशन मैं पिक कर लेता हूँ जो कि सबसे स्मॉल है एट एम बी का। यहाँ पे ये डाउनलोड हो चुका है, बस इंस्टॉलेशन का प्रोसेस चल रहा है। अब आप देखो यहाँ पे कोई भी प्रोसेसिंग नहीं चला और ना ही कोई ऐड शो हुआ, जो कि बिल्कुल ही अब क्लीन हो चुका है। बट स्टिल अभी कुछ ऐसे एप्लीकेशन है जो कि सिस्टम डिफॉल्ट है जिसे आप चाह के भी Uninstall नहीं कर सकते, और कुछ कुछ चीज़ें तो भाई आपके सिंपली जो इस तरीके से Uninstall हो जाती है। तो जो आपका बाय चांस फ़ोन में है और रिमूव नहीं हो रहा और उसे आप हटाना चाहते हो तो उसके लिए आपको सिंपल से स्टेप करने होंगे। लेकिन इसके लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी आपके कंप्यूटर की, क्योंकि उसके बिना ये पॉसिबल नहीं होने वाला। और कंप्यूटर यूज़ करने से पहले एक दो स्टेप आपको और फ़ोन में करना है, जिसके लिए आपको आना है सेटिंग्स के अंदर। उसके बाद आपको अपने फ़ोन अबाउट पे जाना है और फाइंड करना है बिल्ड नंबर, जो कि आपको यहाँ पे वर्जन के अंदर दिखाई देगा। बिल्ड नंबर पे सिक्स से सेवन टाइम टैप कर दो। उसके बाद आपका यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन ऑन होगा और लॉक स्क्रीन का पासवर्ड फिर से सामने आ जाएगा, वो आप इन कर दो। बैक आ जाओ, फिर से बैक आओ, एडिशनल सेटिंग में जाओ, यहाँ पे आपको दिखाई देगा डेवलपर ऑप्शन, इसे आप ऑन करो और यहाँ पे आपको दिखाई देगा जो कि आपका यहाँ पे यूएसबी है, इसे आपको ऑन कर देना है। सिंपल ऑन करने के बाद अब आपको आना है अपने पीसी के ऊपर। पीसी पे आने के बाद एक टूल का लिंक मैं आपको दूंगा जिसे आपको अपने पीसी में इंस्टॉल कर लेना है, जो कि हेल्प करेगा, आपको सीएमडी की जरूरत नहीं पड़ेगी, बट मैं आपको सीएमडी वाला भी मेथड बता दूंगा, तो आप दोनों में से किसी एक को फॉलो कर लेना। इस पर क्लिक करते हैं, इसका कुछ इस तरीके से यूजर इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। अब आपको डेटा केबल लेना है जो आपके फ़ोन के साथ मिला होगा और अपने फ़ोन से कनेक्ट कर देना है। यहाँ पे आप जैसे ही फ़ोन को कनेक्ट करोगे इस तरीके से एक पॉपअप आएगा जो कि अलाउ यूएसबी डिबगिंग है। इस पे आप अलाउ पे टिक कर दो और अलाउ बटन पे क्लिक कर दो। उसके बाद आपका फ़ोन इस टूल के अंदर डिटेक्ट होने चालू हो जाएगा। मे भी थोड़ा सा टाइम लगाएगा तो आपको वेट करना है, या फिर फिर से जो मैंने आपको फाइलें दी है ना उस पर आप डबल क्लिक करके इसे आप ओपन कर लो। ओपन करते ही आप देखो कि यहाँ पे आपका है जो realme का मॉडल आ चुका है, और जब तक आपके फ़ोन के ऊपर अलाउ पॉपअप नहीं आएगा जब तक ये आपका जो टूल है पीसी वाला वो डिटेक्ट ही नहीं करेगा आपके फ़ोन को और आप Uninstall नहीं कर पाओगे। तो ये देख लेना। और हाँ, realme का ही केबल यूज करना, क्योंकि अगर आप realme के अलावा रेडमी शाओमी का यूज़ करोगे ना तो शायद आपको यहाँ पे ये वर्किंग देखने को ना मिले और दिक्कतें आए, क्योंकि ये सेम चीज़ मेरे साथ अभी हुई है। अब यहाँ पे आप कुछ चीज़ें जो चेक कर लो, जैसे कि रिकमेंडेड ऐप चाहिए, फिर ऑल ऐप का लिस्ट आपको चाहिए। उसके बाद यहाँ पे आपको इनेबल का मिलता है ऑल पैकेज वगैरह, और यहाँ पे ऑल लिस्ट वगैरह। तो इस तरीके से आप चीज़ें हैं जो यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हो। अब यहाँ पे आप देख लो कि कौन कौन से एप्लीकेशन आपको यहाँ पे रिमूव करने हैं, बट ध्यान ये रखना है कि कुछ ऐसे बेकार के ऐप ही Uninstall करना, कोई जो सिस्टम डिफॉल्ट है उन्हें Uninstall करने की कोशिश मत करना, अदरवाइज आपका फ़ोन बूट लूप में चला जाएगा। जैसे कि आपके फ़ोन के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट होता है, जैसे कि आपका जो फ़ोन मैनेजर सिक्योरिटी के रूप में रहता है, तो इसे आप Uninstall करने की कोशिश मत करना, अदरवाइज ये पूरे सिस्टम डिफॉल्ट रहता है, आपका फ़ोन ख़राब भी हो सकता है, बूट लूप चला जाएगा। लेकिन हाँ, बूट लूप जाता है तो बस आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है, आपका फ़ोन वापस से ऑन हो जाएगा। लेकिन रीसेट करते ही मे बी आपको BLOATWARE फिर से आ जाएंगे और फिर से सारी सेटिंग अप्लाई करनी पड़ेगी। इसलिए जो कुछ भी Uninstall करोगे सोच समझ के ही Uninstall करना। और हाँ, थीम स्टोर को भी आप ना Uninstall करो तो बेटर रहेगा। तो यहाँ पे आप फाइंड कर सकते हो कि भाई मुझे क्या क्या फालतू की चीज़ें हटानी है। तो यहाँ पे आप देख रहे हो ब्लूटूथ है, क्रोम है, उसका इस ऐप के अंदर बस इतने ही एप्लीकेशन शो हो रहे हैं जो कि फ़ोन में इंस्टॉल्ड हैं। तो यहाँ पे जितने भी सारे इंपॉर्टेंट है इनमें के इनके साथ छेड़छाड़ करना यानी भाई मुसीबत मोल लेने के बराबर है। तो ये टूल आपको अगर शो करता है कुछ एप्लीकेशन तो आप इसका यूज करते हो Uninstall कर सकते हो। बस यहाँ पे सेलेक्ट करना है और Uninstall पे क्लिक कर देना है। बट ये एंड्रॉयड सिस्टम डिफॉल्ट है जहाँ पे इसकी पूरी डिटेल यहाँ पे आ रही है, तो इसे Uninstall नहीं करेंगे, अदरवाइज फ़ोन की बैंड बज सकती है। तो अब यहाँ पे हम फॉलो करेंगे सीएमडी कमांड वाला मेथड, जो कि ये भी बिल्कुल ही सिंपल सा तरीका है। सीएमडी कमांड के लिए आपको क्या करना है, एक प्लेटफॉर्म टूल गूगल पे सर्च करके डाउनलोड कर लेना है, उसे आपको अनजिप कर लेना है, जिसमें इस तरीके से फाइलें नजर आएगी। अब यहाँ पे ऊपर का जो बार है इस पर टाइप कर देना है आपको सीएमडी और इंटर। आपका पॉपअप सीएमडी कमांड आपको ओपन करना है। अब यहाँ पे चेक करना है कि आपका फ़ोन कनेक्टेड है या नहीं, तो टाइप करेंगे A D B D E V I C E S, उसके बाद इंटर। ठीक है, यहाँ पे आपको कोड वगैरह दिखाई देगा, यानी आपका फ़ोन लिस्टेड है। अगर आपके फ़ोन के ऊपर पॉपअप आता है तो अलाउ करके परमिशन दे देना। ठीक है, अब Uninstall का कमांड आपको डालना है, जो कि मैंने यहाँ पे डाल दिया है। ये सेम कमांड आपको याद रखना है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा।
उसके बाद स्पेस डालना है। अब आपके फ़ोन के अंदर जो भी एप्लीकेशन है जिसे आप रिमूव करना चाहते हो उसका पैकेज नेम आपको फाइंड करना है। कुछ पैकेज नेम मैं पूरा डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा जिससे आपको पता चल जाएगा कि किसका कौन सा पैकेज नेम है। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें होती है जो कि आपको शायद ना मिले, तो उसके लिए आप सिंपल गूगल पे आ जाओ ताकि आप पैकेज नेम फाइंड कर सको, और आ जाओ ए पी के मिरर के ऊपर और यहाँ पे आप उस एप्लीकेशन को सर्च कर लो। सर्च करके डाउनलोड पेज पे जाओ जहाँ पे आपको दिखाई दे देगा पैकेज नेम, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, ठीक है। ये इसलिए करना है ताकि आपको पैकेज नेम पता चल सके। अब इस पैकेज नेम को आपको कॉपी कर लेना है। उसके बाद ये जो सी एम डी कमांड पे मैंने डाला है Uninstall का कमांड, उसके बाद उस पैकेज नेम को यहाँ पे डाल देना है। अब आपको क्लिक करना है इंटर। जैसे आप इंटर क्लिक करोगे आप देखो मेरे फ़ोन से नेटफ्लिक्स का जो एप्लीकेशन है वो रिमूव हो चुका है और सी एम डी कमांड पे सक्सेस भी है जो लिखा हुआ आ चुका है। तो इस तरीके से आप पैकेज नेम को फाइंड कर सकते हो और इस कमांड का यूज करते हुए अपने फ़ोन से एप्लीकेशन को Uninstall भी कर सकते हो। तो फिर से वही सेम कमांड हमें जो यहाँ पे डालेंगे जो कि हमारा जीरो से लेकर ए डी बी तक था, ठीक है, मैंने डाल दिया। अब स्पेस डालेंगे। अब मुझे फ़ोन का जो म्यूजिक प्लेयर है उसे रिमूव करना है, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, क्योंकि मेरे फ़ोन के अंदर जो म्यूजिक प्लेयर है ना, इसे अगर मुझे रिमूव करना है तो इसका मैं कमांड यहाँ पे डालूंगा और उसके बाद इंटर पे क्लिक कर दूंगा। आप देखोगे ये सक्सेस हो चुका है, बट यहाँ पे मैंने टैप किया था इसलिए वो अभी तक रिमूव नहीं हुआ। मैं जैसे ही टैप करूंगा वो गायब हो जाएगा। यहाँ पे कंप्लीट रिमूव हो चुका। अब मुझे अगर इसके वीडियो प्लेयर को रिमूव करना है तो फिर से वही सेम कमांड, उसके बाद स्पेस डालेंगे, म्यूजिक प्लेयर जो realme का है उसका मैंने पैकेज नेम डाल दिया और इंटर। अब यहाँ पे सक्सेस हो गया और हमारा जो म्यूजिक प्लेयर है वो भी रिमूव हो गया। तो इस तरीके से आप सभी के एप्लीकेशन को यहाँ से टाटा बाय बाय कर सकते हो और अपने फ़ोन के अंदर एक क्लीन यूआई एक्सपीरियंस है जो ले सकते हो। तो यहाँ पे मैंने दो तीन तरीके बता दिए, आप सभी को फॉलो करते हुए सब कुछ रिमूव कर पाओगे इजीली अपने फ़ोन से। I hope कि आपको अच्छे से समझ में आ गया है कि किस तरीके से आप realme के अंदर क्लीन यूआई एक्सपीरियंस ले सकते हो और सारे एड्स और एक्स्ट्रा फालतू के एप्लीकेशन को यहाँ पे डिसेबल कर सकते हो। और मैंने प्रॉपर गाइड भी दे दिया जिस तरीके से आप अपने सिस्टम डिफॉल्ट एप्लीकेशन को भी ईजिली है जो रिमूव कर पाओगे। और मैंने पूरा कमांड का जो डिटेल है ना वो डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है, जहाँ से आप पैकेज नेम वगैरह फाइंड कर सकते हो, सिस्टम डिफॉल्ट वाले एप्लीकेशन वगैरह को, और उन्हें वन बाई वन करके रिमूव कर सकते हो। तो भाई मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, और आपको कोई भी डाउट वगैरह रह गया होगा ना तो कमेंट बॉक्स का यूज कर लेना। Thanks for watching, bye.